Hello traders, welcome to Alice Blue. This is Dipen. मैं हूं दीपेन गोगोई और आज हम बात करेंगे बैंक निफ्टी और देखेंगे कहाँ पे एंट्री कर सकता है बैंक निफ्टी पे। तो ये बैंक निफ्टी आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक लास्ट कल आप देख सकते हैं थोड़ा ऊपर गया, ये रीजन से थोड़ा ऊपर जाके फिर से मार्केट नीचे आ गया। तो मुझे लगता है यहाँ से थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट कर सकता है। अगर आपने एंट्री किया यहाँ पे तो बैंक निफ्टी मुझे लगता है 27,600 का आसपास आप मार्केट से निकल जाना चाहिए। और इसको ब्रेकआउट कर दिया अराउंड 27,300 को ब्रेकआउट कर दिया तो मार्केट नेक्स्ट टारगेट रहेगा 200 मूविंग एवरेज का आसपास, और नहीं तो इसको ब्रेकआउट करने के बाद ये 27,000 का आसपास आ सकता है, राइट। तो इसलिए आपको अगर एंट्री करना है तो आप इसको ब्रेकआउट करना, सेल शॉर्ट डायरेक्शन में जाना चाहता है तो इस 50 मूविंग एवरेज जो है उसका नीचे में ही आपको सेल करना है, जिससे लेवल रहेगा 27,300 का आसपास। तो 300 का इसको ब्रेकआउट किया तो आप सेल डायरेक्शन में जा सकता है और नेक्स्ट फर्स्ट टारगेट रहेगा आपका 27,200, 100 पॉइंट का नीचे, और नेक्स्ट टारगेट रहेगा 27,000, राइट। और ये अगर बाय किया यहाँ से तो आपको पहले नेक्स्ट फर्स्ट टारगेट आपको 27,600 का पास रहेगा। फिर भी आप बाय करना चाहता है तो मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर होना चाहिए। तो मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर होगा तो यहाँ से कैंडल, जिस कैंडल में मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर करेगा उसका ऊपर में आप बाय जा सकता है और नेक्स्ट टारगेट 27,600। और अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम जैसे 4 आवर में देख सकते हैं, यहाँ पे 4 आवर में ट्रेंड अभी भी अप, मार्केट अभी भी अप ट्रेंड में चल रहा है और यहाँ पे थोड़ा बहुत करेक्शन किया हुआ है। तो पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे जो ये हायर पॉइंट था, यहाँ पे 1 ट्राई 2 ट्राई किया उसको ब्रेकआउट करने के लिए, कर नहीं पाया। तो उसका बाद थोड़ा बहुत मार्केट अभी रिट्रेसमेंट कर रहा है। अगर इसको ब्रेकआउट नहीं किया तो मुझे लगता है ये फिर से मार्केट नीचे आने का चांसेस है तो 26,000 का आसपास में, right. So I hope you enjoy this video. If you like this video, please like and subscribe. Thanks for watching.